हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ घबराहट के बारे में। कई बार ना बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, बड़ा नर्वस फील कर रहे होते हैं हम, इतनी ज़्यादा anxiety हो रही होती है, ऐसा लग रहा होता है कि बस अब तो कुछ हो ही जाएगा। होता है ना, कभी ना कभी हम सभी ने उस घबराहट को किसी ना किसी लेवल पर एक्सपीरियंस किया होता है। अब थोड़ा बहुत घबराहट हो रही है तो ये नॉर्मल है, लेकिन अगर ये घबराहट ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है तो फिर ये बहुत ज़्यादा परेशान करती है। और जब घबराहट फील हो रही होती है तो कई बार इतना पैनिक सा फील हो रहा होता है कि ऐसा लगता है कि बस कुछ होने वाला है। बहुत सारे लोग उस घबराहट से, वो जो नर्वसनेस फील हो रही होती है, बहुत सारी चीज़ें अवॉइड कर देते हैं, बहुत ज़्यादा सपोर्ट लेने लग जाते हैं, बहुत डिपेंडेंट हो जाते हैं। और कई बार मेडिकेशंस की वजह से ये सिम्टम्स सप्रेस तो हो जाते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में जाकर और भी बड़ी प्रॉब्लम से वो लोग फंस जाते हैं। तो मैं आपको पूरा अच्छे से बताऊंगी कि घबराहट के क्या सिम्टम्स जनरली होते हैं या क्या कॉजेज़ होते हैं उसके, और कैसे आप बिना किसी मेडिसिन के और किसी सप्लीमेंट के अपने घर बैठे ही घबराहट को दूर कर सकते हैं, कैसे घबराहट फ्री लाइफ आप जी सकते हैं। सो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल से भी समझाऊंगी। हम इस वीडियो में सीखना शुरू करेंगे क्योंकि ये बहुत ही यूज़फुल सॉल्यूशन ओरिएंटेड वीडियो है। पर उससे पहले आप Dr Kashika Jain ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो आपको मिलेंगे मेडिटेशन, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, अफर्मेशंस। आप जब उन्हें प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपनी घबराहट से ओवरकम कर लेंगे। चलिए अब सीखना शुरू करते हैं सिम्टम्स हैं घबराहट के। तो सिम्टम्स घबराहट के ऐसे तीन लेवल पर, घबराहट, नर्वसनेस क्या है, वो सब एक तरीके की anxiety है। सो अब हमें बहुत घबराहट हो रही है तो फिजिकल लेवल पर क्या होता है, इंक्रीज हार्ट रेट, आपकी हार्ट रेट बढ़ जाती है ना, पैल्पिटेशन ऐसे फील हो रही होती है, आपकी शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, ऐसा लग रहा है सांस अटकी जा रही है, इस तरीके से जब घबराहट हो रही होती है। बहुत स्वेटिंग होती है, हॉट फ्लैशेज होते हैं, बहुत ज़्यादा बॉडी में एकदम से बढ़ा हुआ टेम्परेचर फील होता है, ट्रम्बलिंग, शेकिंग, डिजीनेस, बिल्कुल एकदम से ऐसा लगता है कि हेड एकदम लाइट हो गया या बहुत पेन कर रहा होता है, या ऐसे उल्टे आने की वॉमिटिंग सेंस हो रही होती है, स्टमक अपसेट हो जाता है, इस तरीके के सिम्टम्स, मसल्स में टेंशन, हेडेक, ड्राई माउथ, कुछ इस तरीके के सिम्टम्स आते हैं जब बहुत ज़्यादा ऐसे घबराहट हो रही होती है, नर्वसनेस फील हो रही होती है, बहुत ही एंक्शियस सा फील करते हैं हम। इमोशनल लेवल पर सिम्टम आते हैं, आपकी परसिस्टेंट वरी, लगातार आपकी एक कुछ ना कुछ डर आपके मन में चल रहा होता है, आप बहुत ही इरिटेट फील कर रहे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा रेस्टलेस फील कर रहे होते हैं, आपको ओवरवेलमिंग फील हो रहा होता है, ऐसा लग रहा होता है कंट्रोल खो रहा है मेरे ऊपर से, आपको कंसंट्रेट करने में डिफिकल्टी हो रही थी क्योंकि बहुत सारे रेसिंग थॉट्स आपके मन में चल रहे होते हैं उस टाइम पर। आपको एकदम से ऐसा लगता है कि जैसे कुछ ना कुछ तो खतरा है और मैं गया मैं गया, ऐसा भी फीलिंग आ जाती है। आपको एकदम डिटैच, डिस्कनेक्टेड रियलिटी से, कभी खुद से डिटैचमेंट, कभी इन्वायरमेंट से डिटैचमेंट, ये भी सब होता है और बड़ी तेज़ घबराहट होती है, बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि बस अब तो कुछ बहुत बड़ा डेंजर ही होने वाला है। और बिहेवियर लेवल पर आते हैं कि अवॉइड कर देते हैं हम फियरफुल सिचुएशन को, जो भी हमारे ट्रिगर्स लगते हैं हमें। हम नर्वस में हैबिट में बहुत ज़्यादा फिजिडिटी, किसी भी चीज़ को बार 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 टैपिंग आपने देखा होगा ना, ऐसे एकदम से मूवमेंट बढ़ जाता है हमारा। कई बार नेल बाइटिंग, हेयर पुलिंग, कुछ भी इस तरीके का हो सकता है। आपको डिफ़िकल्टी होती है सोने में और आपको कोई भी काम पूरा करने में डिफ़िकल्टी हो सकती है या फिर कोई भी डिसीजन लेने में डिफ़िकल्टी हो सकती है। ये सारे के सारे क्या होते हैं, सिम्टम्स होते हैं जो कि विजिबल होते हैं फिजिकल लेवल पर, आपके इमोशनल लेवल पर, आपके बिहेवियर लेवल पर। अब इनके कॉजेज़ क्या होते हैं? कॉजेज़ स्ट्रेस। स्ट्रेस बहुत बड़ा कॉज है। अगर आपके लाइफस्टाइल में बहुत स्ट्रेस है सो आपको कभी ना कभी वो घबराहट का अनुभव होगा ही होगा। आपको समझना होगा कि स्ट्रेस एक बहुत बड़ा रीज़न है। सो आपको अपनी लाइफ को स्ट्रेस फ्री रखना ही होता है। मैं तरीके भी सिखाऊंगी, सोल्यूशन ओरिएंटेड वीडियो है। और क्या है, कोई भी आपके पास पास का ट्रॉमा है, आपके साथ कुछ भी इस तरीके का कुछ हुआ हुआ है जो अभी भी आपके अंदर उसकी डिटेलिंग, उसकी मेमोरी इस तरीके से ऐड है कि वो आपको हॉन्ट करता रहता है, अभी भी आपको ट्रबल करता है। इसी तरह से जेनेटिक्स का भी रोल होता है कई बार। जैसे जब आप पैदा होने वाले थे, आप अपनी माँ के गर्भ में थे, तो आपकी मदर बहुत एंग्शियस रही या जीन्स में anxiety होती है। अब लेकिन एपिजेनेटिक्स के कॉन्सेप्ट के बाद ये जेनेटिक का तो पीछा छूट ही गया है, है ना। सो आपको तो पता ही है कि डॉक्टर ब्रूस लिप्टन ने कितना काम किया है इस पर, और मैं एपिजेनेटिक्स की वीडियो भी ज़रूर बनाऊंगी ताकि बहुत सारे लोग अभी भी ना जेनेटिक प्रॉब्लम है ऐसे माइंड सेट कर लेते हैं, ऐसे डरते हैं कि हमारे तो जीन्स में है, जेनेटिक है, हमें भी ये ना हो जाए, हम बच्चों को ये ना हो जाए। सो मैं आपका वो डर निकालने के लिए एपिजेनेटिक्स पर वीडियोस अभी जल्दी ही बनाने वाली हूँ। तो जेनेटिक रीज़न भी हो सकते हैं, लाइफस्टाइल फैक्टर्स जो कि बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। अगर आपका पुअर लाइफस्टाइल है, आप ना ढंग से you know like time पे सोते हैं, ना खाते पीते हैं, एक्सरसाइज गायब है, बहुत कुछ लाइफस्टाइल आपका पुअर है, तो उसकी वजह से भी होता है। पर्सनालिटी ट्रेट्स, कुछ लोगों का नेचर ही ऐसा होता है ना, हर चीज़ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, परफेक्शनिस्ट होते हैं, सो उनको भी बहुत ज़्यादा घबराहट रहती है, चिंता सी बनी रहती है। कुछ लोगों को हर चीज़ की बाल की खाल निकालने की बहुत आदत होती है, ओवर थिंकर होते हैं। इसी तरीके से क्रॉनिक इलनेस, कोई भी बहुत लंबे समय से चल रही कोई भी बीमारी होती है तो उससे भी धीरे धीरे आपके अंदर ये घबराहट डेवलप हो जाती है। अब शरीर के लेवल पर आप जानते ही हैं, हमारे बॉडी में अगर हम थोड़ा आयुर्वेद पे भी नज़र मारें तो वात पित्त कफ होते हैं, उनमें इम्बैलेंस होता है। सो जब आपका वायु दोष लग जाता है तो उससे भी आपके अंदर घबराहट, यानी कि जो वायु है उसकी गति जब बिगड़ जाती है तो बहुत ज़्यादा घबराहट का एहसास होता है। तो मैंने आपको आयुर्वेद की दृष्टि से भी बताया, आपको मैंने आपको साइकोलॉजी की, आपके जो लाइफस्टाइल है वो सब चीज़ें आपको बताई कि किस तरीके से आप घबराहट का ऐसे एकदम से नर्वसनेस का शिकार हो जाते हैं, आपको बहुत anxiety फील होती है। अब ज़रा एक दो केसेस समझते हैं, फिर क्योर की तरफ बढ़ेंगे। तो मैं आपको बताऊंगी ये सारी टिप्स भी कि कैसे हम इससे क्योर हो सकते हैं, लेकिन थोड़ा पहले समझ लेते हैं और डीप अंडरस्टैंडिंग के लिए कि कैसे ये वाले जो हमारे कॉजेज़ हैं, कारण किस तरीके से हमारे अंदर सिम्टम्स, क्योंकि सिम्टम्स तो क्या है, कॉजेज़ की वजह से जो रिफ्लेक्ट हो रहा है आपके फिजिकल, इमोशनल, आपके बिहेवियर लेवल पर, वो रिफ्लेक्शन है। लेकिन कॉजेज़ तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ, ऐसे एग्जाम्पल्स बताती हूँ। जैसे एक लेडी है, उनको ना बहुत ज़्यादा घबराहट, इतनी ज़्यादा घबराहट होती है, हद से ज़्यादा घबराहट होती है, उनको ऐसा डर लगता है कि बस अब वो नहीं बचेंगे, इतनी ज़्यादा घबराहट। तो जब उनसे बातचीत की गई तो पता चला कि उनको घबराहट क्यों होती है, क्योंकि उनके हस्बैंड बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं। अब वो ड्रिंक करते हैं तो उनको हर समय एक डर बना रहता है कि मेरे हस्बैंड इतना ड्रिंक करते हैं, अब उनका लिवर सड़ जाएगा, उनको तरह तरह की कुछ बीमारी हो जाएंगी, उनकी डेथ हो जाएंगी, तो मेरा क्या होगा। अब वो बहुत ही ज़्यादा वरी करती हैं इस चीज़ की। हाँ, चिंता वाली बात है कि अगर कोई हस्बैंड इस तरीके से आ, मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे ड्रिंक कर रहे हैं तो ऐसा एक डर आ सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा उसको इतना ज़्यादा मनी मन में सोचना, अब मनी मन में इतना ज़्यादा सोचने की बजाय अगर हस्बैंड से इतने अच्छी तरीके से बात की जाए या और कोई फैमिली वालों को इन्वॉल्व किया जाए और इस सब का कोई सोल्यूशन निकाला जाए तो बात बनेगी। लेकिन मनी मन में ऐसे घबराते रहना, ऐसे डरते रहना, सोचना इतना ज़्यादा और आगे तक भी बिल्कुल एकदम कैटास्ट्रॉफिक पूरा वे में अंदर पूरा मेंटल मूवी बना लेना कि उनकी बिल्कुल डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, उनकी डेथ हो गई है, मैं और बच्चे दर दर वो कर रहे हैं, कोई नहीं पूछ रहा हमें, हम बहुत ज़्यादा मुफलिसी का जीवन जी रहे हैं, वो सब कुछ पूरा इमेजिनेशन भी अंदर तक चलता है। अब अगर आपके दिमाग में ऐसे विजुअल्स चलेंगे, अगर आपके अंदर इस तरीके के डायलॉग्स आप फिट कर लेंगे, तो आप घबराहट तो फील करेंगे ही करेंगे। तो ये क्या है, उनका पर्सनालिटी ट्रेट की वजह से उनको जो है ना ये anxiety जो घबराहट के रूप में इतनी ज़्यादा रिफ्लेक्ट हो रही है वो हो रही है। उसकी वजह से उनको रातों को नींद नहीं आती है, उनको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, वो इतना ज़्यादा घबराई भी रहती हैं, हर समय उनको ऐसा लगता है कि उनको उल्टी आ रही है, बार बार वॉशरूम जाने की अर्ज आती है। तो इस तरीके से उनको कंप्लेंट्स है। तो ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया था। अब एक और एग्जाम्पल समझते हैं। एक लड़का, इसको बहुत ही ज़्यादा घबराहट होती है, इतना घबराहट होती है हद से ज़्यादा। क्या होता है कि कहीं पर भी अगर दो लोगों के सामने भी इसको कुछ बोलना पड़ जाए तो बिल्कुल इतना ज़्यादा घबराहट होता है, पसीने पसीने हो जाता है, बिल्कुल ऐसा पेट में होता है कि बस भागो उस सिचुएशन से, एकदम से अवॉइड करो, इतना ज़्यादा इसको घबराहट होती है, दिल की धड़कन इसकी बहुत तेज़, ऐसे ब्रेथलेस फील करने लग जाता है। क्यों? क्योंकि इसके पास एक बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस पड़ा हुआ है, एक इसके लिए वो जो ट्रॉमा जैसा था वो उसके अंदर पड़ा हुआ है। जब ये ट्वेल्थ क्लास में था तो वहाँ पर क्या हुआ कि एक बार स्कूल में कोई फंक्शन था और इसने पार्टिसिपेट किया। अब पार्टिसिपेट किया इसने, उस टाइम ये अच्छी हेल्थ में नहीं था, उसकी नॉर्मली जैसे तबीयत रहती है हम लोगों की ठीक और हम पार्टिसिपेट करते हैं तो सही रहता है, लेकिन उस दिन इसकी तबीयत बिगड़ी हुई थी, ऑलरेडी इसको फीवर होकर चुका था और भी कुछ इस तरीके से फिजिकल लेवल की कंप्लेंट थी और दो तीन रात से ढंग से सोया भी नहीं था। तो जो जिस प्ले में इसने पार्टिसिपेट किया था उसमें अच्छी तरीके से ये नहीं परफॉर्म कर पाया, कुछ डायलॉग्स भूल गया, कुछ उसको थोड़ा सा एक नर्वसनेस की वजह से ये ऐसा हुआ कि नेचुरल जो एक नर्वसनेस होती है परफॉर्मेंस से पहले वो सब था। लेकिन हुआ क्या कि वो सारा का सारा जो प्ले ख़राब हो गया उसकी वजह से। सो उसके टीचर ने भी इसको डांटा, बाकी लोगों ने भी प्ले को स्पॉइल करने का सारा का सारा इस पर ब्लेम रख दिया और इसको मतलब बहुत ज़्यादा ह्यूमिलेट किया गया उस टाइम पर। इसको बहुत ही एम्बेरसमेंट फील हुआ कि ऐसे पब्लिकली मेरे को ह्यूमिलेट किया जा रहा है, इतना डांटा जा रहा है और ये सब चीज़ें वो करे जा रही है। तो उसके अंदर वो सारी की सारी चीज़ें जो लोग बोल रहे थे, वो डायलॉग्स, उनके एक्सप्रेशंस, वो सब चीज़ें इसके अंदर एक ऐसे ट्रॉमेटिक मेमोरी की तरह अंदर फीड हो गई। अब जब भी ये उसके बाद मतलब कभी भी इसने परफॉर्म करने की कोशिश करी तो इसके अंदर की वो सारी की सारी जो मेमोरीज थी उसको पेन देती थी और उसको रोक लेती थी और इस तरीके से इसने पार्टिसिपेट करना बंद कर दिया। अब कॉलेज में आ गया। कॉलेज में इतने तो नॉर्मल फंक्शंस होते नहीं हैं जितने कि स्कूल लेवल पर होते हैं। सो लेकिन एक आध बार कभी कुछ ऐसा चांस भी आता था तो लेकिन ये हमेशा अवॉइड कर देता था। ऐसे करते करते इसने चलिए अपना कॉलेज भी पूरा कर लिया। अब इसकी जॉब लग गई। अब जॉब में तो आपको परफॉर्म करना ही पड़ेगा ना, कभी आपको कोई ऐसी मीटिंग्स अटेंड करनी है या किसी तरह से कोई प्रेजेंटेशन देनी है तो वहाँ पर इसको बहुत डिफिकल्टी आ रही थी। दो लोगों के सामने भी अगर इसको बोलना पड़ जाए तो उसको बहुत घबराहट होती थी, पसीने पसीने हो जाता था, एकदम से ब्रेथलेस फील होना शुरू हो जाता था, हार्ट बीट बढ़ जाती थी। तो ये सब क्यों था? क्योंकि उसके अंदर ये जो उसकी ट्रॉमेटिक मेमोरी पड़ी हुई थी, जो उसके लिए ट्रॉमा जैसी थी, वो उसको बार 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 अभी भी हॉन्ट कर रही थी, अंदर से उसको एकदम घबराहट। क्योंकि जैसे ही आपका ब्रेन थ्रेट को सेंस करता है, वो क्या करता है, आपको फाइट फ्लाइट मोड में डाल देता है और एकदम से आपके अंदर फिजिकल सिम्टम्स बढ़ा देता है। वो आप फिजिकल सिम्टम्स भी बढ़ा देता है, उसको ओवर थिंकिंग भी हो रही होती है, एकदम कैटास्ट्रॉफिक इंटरप्रिटेशन निकलती है। तो वो सब है। जैसे उस लेडी के केस में मैंने आपको बताया कि उसके साथ वो पर्सनैलिटी ट्रेट उसका ऐसा था कि वो शुरू से ही, क्योंकि जब उसके बारे में पूछा था तो वो बचपन से भी थोड़ा ओवर ही थिंक करती, तो उसका एक पर्सनैलिटी ट्रेट की वजह से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करना, अपने अपने अंदर सोच के कुछ का कुछ बिल्कुल बनाए जाना। और ऐसे ही लड़के के पास एक एक्सपीरियंस था। एक और केस समझते हैं, एक बुज़ुर्ग थे, सो अब वो सत्तर साल के थे। तो क्या हुआ कि उनकी इकलौती बेटी थी। अब उनकी इकलौती बेटी थी, वो शादी करके पहले तो दूसरे शहर में गई, और फिर दूसरे शहर से फिर उसके हस्बैंड का ट्रांसफ़र हो गया तो वो फॉरेन कंट्री में शिफ्ट हो गई। अब वो अकेले रह गए और उनकी वाइफ भी थी। तो उनको इसलिए घबराहट रहने लगी क्योंकि उनके अंदर जो थॉट प्रोसेस इस तरह से चला कि अभी तो हमारा कोई भी नहीं है, एक ही बेटी थी, वो भी विदेश में है, अब हमें कुछ हो जाएगा तो क्या होगा, इस तरह से। तो उन्हीं की एज के उसमें सर्कल में कुछ लोग ऐसे हुए जो बीमार हो गए, हॉस्पिटल में एडमिट हुए, किसी की डेथ हो गई। तो वो सारे रेफरेंसेस से भी उनके अंदर वो बार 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 वो उस चीज़ उनके अंदर उन्होंने सोच सोच के सोच सोच के अपने अंदर वो घबराहट पैदा कर ली। तो कई बार क्या होता है कि हम इधर उधर से रेफरेंस उठाकर भी अपने अंदर वो घबराहट पैदा कर लेते हैं। अब उनका लाइफस्टाइल जब मैंने बोल देखा कि लाइफस्टाइल कैसा था कि भाई सेवेंटी इयर्स के थे, चलते फिरते थे सही, नॉर्मली ऐसा नहीं है कि कोई ऐसी बीमारी की वजह से बिल्कुल बेड रिडन हो गए हैं, कुछ ऐसा है। पैसे से भी अच्छे थे, ऐसा भी नहीं कि कोई किल्लत है कि अपने लिए कोई केयर टेकर नहीं रख सकते हैं। और दूर बैठी हुई बेटी दामाद भी बहुत सपोर्टिव थे, वो भी पैसा खर्च करने के लिए भी तैयार थे हर चीज़ में। उनके पास खुद भी काफ़ी प्रॉपर्टी और सब था, सब था, लेकिन उनके लाइफस्टाइल में कुछ भी ऐसा नहीं था कि कभी कोई मंदिर जा रहे हैं, कोई ऐसे ग्रुप बना के कुछ योगा कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा मिलजुल रहे हैं, नहीं।
मतलब एक ये था कि बस दिन शुरू करा, सुबह अपना उठे, धीरे धीरे नहाए धोए, नाश्ता करा, टीवी के आगे बैठ गए या फिर दिन में सो लिए, फिर शाम को वही बैठकर हस्बैंड वाइफ ने चाय पी और ख़त्म वही दिन। मतलब बाहर आना जाना, लाइफस्टाइल में ऐसा कुछ भी रिलैक्सेशन वाली एक्टिविटीज़ नहीं थी। सो उनका एक जो पुअर लाइफस्टाइल जो था उनका बहुत बड़ा ऐसे रोल प्ले कर रहा था कि उनका जो थॉट प्रोसेस चालू हुआ उसमें कुछ भी सपोर्टिंग नहीं था कि भाई ठीक है, हम सभी लोग कभी-कभी नेगेटिव सोच लेते हैं, हमारे दिमाग में कोई ऐसी बात आ जाती है, लेकिन अगर उससे जो स्ट्रेस अंदर बढ़ता है, हमारा अगर हेल्दी लाइफस्टाइल होता है, हम कोई योगा मेडिटेशन वगैरह की प्रैक्टिस में होते हैं, बाहर जाकर हम फ्रेंड्स के साथ बातचीत करते हैं, हमें एक सेफ्टी फील होती है कि हाँ इतना नेटवर्क है हमारा, फ्रेंड्स का सर्कल है, तो हमारा क्या होता है वो जो फियर स्ट्रेस इकट्ठा होता है वो सब चला जाता है। लेकिन इनकी लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं था। जब उनको और ऐसे तलाशा गया और उनके पहले की हैबिट्स भी देखी गई तो शुरुआत से ही उनकी लाइफ में कुछ भी ऐसा था नहीं। और ऐसा नहीं कि उनको 70 की एज में ही एकदम से शुरू हुआ था, उनको पहले भी यंग एज में भी उनकी नींद की प्रॉब्लम थी, उनको anxiety की कंप्लेंट्स रहती थी, इस तरीके से उनको पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहती थी। धीरे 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 वो जाकर, क्योंकि जब आप यंग होते हैं, है ना, इधर उधर आपको जॉब के लिए जाना होता है बहुत कुछ, तो उस टाइम पर कई बार आप ध्यान नहीं देते हैं या फिर वो चीज़ें इतनी परेशान नहीं करी होती हैं, लेकिन जब वो एक्यूमुलेट हो जाती हैं, इकट्ठी बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, तो एकदम से फिर कहते हैं ना एकदम धमाका होता है। तो ऐसे ही उनके साथ हो रहा था, उनको बहुत ही बैठे बैठे एकदम घबराहट होने लगती थी अंदर से, बहुत ज़्यादा परेशान होने लग जाते थे। तो ये सब मैंने आपको दो तीन एग्जाम्पल दिए। इस सबसे हमें क्या समझ में आता है कि कोई ना कोई तो ऐसे कॉज हो गई ना हमारे उसमें जिसकी वजह से ऐसा होता है। एक और मैं आपको इलनेस का बताती हूँ कि एक लेडी थी, उनको बहुत लंबे समय से बीमार वो चल रही थी, उनको घुटनों की प्रॉब्लम बहुत ही यंग एज में आ गई थी, 35 की एज में ही उनको घुटनों की प्रॉब्लम आ गई थी। और वो अपने घुटनों की वजह से इतनी ज़्यादा परेशान रहती थी कि वो चलने फिरने में मोहताज, अब 35 साल की कोई लेडी चलने फिरने की मोहताज होने लग गई घुटनों की प्रॉब्लम की वजह से, तो सोचिए उसको क्या है। तो वो मोस्टली टाइम बेड रेस्ट पर इस तरीके से रहती थी। उनको और भी डायबिटीज़ वगैरह इस तरीके की प्रॉब्लम थी, तो उनको कहीं पर भी ज़ख्म हो जाता था तो वो पक जाता था, काफ़ी काफ़ी दिनों तक ठीक नहीं होता था, तो वो उस सबसे बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी। लंबे समय तक उनका इस तरीके से चलता रहा। कुछ ना कुछ ऐसा हुआ, एक बार वो चलने की कोशिश करी थी, वो गिर गई, उनका फ्रैक्चर भी हो गया। तो इस तरह से कुछ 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 लंबा उनके साथ इस तरह से चल रहा था। वो धीरे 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 उनका लाइफस्टाइल भी सब जो था पहले कुछ करती थी वो सब भी एकदम से चेंज हो गया पूरा। तो वो सब लंबे समय से अपनी सारी परेशानियों से इतना परेशान हो गई कि धीरे धीरे उनके अंदर वो बेचैनी, घबराहट सब कुछ ऐसे होने लगी, तो उनको बहुत ज़्यादा फिजिकल सिम्टम्स आने लग गए। तो बहुत सारे अलग अलग रीजंस हो सकते हैं। अब क्या कर सकते हैं हम घर बैठे ही?
सो देखिए, यह है टिप्स आपकी क्योर के लिए बिना किसी मेडिसिन और बिना किसी सप्लीमेंट्स के नेचुरल वे में। ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि आप जब घबरा रहे होते हैं, बहुत नर्वस फील कर रहे होते हैं, है ना, इतना एंग्शियस फील कर रहे होते हैं, आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते हैं तो आपके अंदर की केमिस्ट्री रीसेट हो जाती है। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमारी सांस और सोच का बहुत ही डीप कनेक्शन है। हमारी बॉडी एंड माइंड को क्या कनेक्ट करते हैं? हमारी सांस ना। हम आप देखेंगे ना, अवेयर हम कब तक है? जब तक हमारी सांस चल रही है। सो ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करने से आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है और आप एक सेंस ऑफ रिलैक्सेशन को फील करते हैं। ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने से आपका anti anxiety molecule GABA release होता है और आप बहुत ही ज़्यादा रिलीफ महसूस करते हैं, इंस्टेंट आपको रिलीफ मिलने लग जाता है। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करिए, ज़रूरी नहीं आप जिम में जाकर ही कुछ करें। आप फिजिकली अगर एक्टिव हैं, आप अगर अपने घर की भी सीढ़ियाँ दो चार बार दिन में चढ़ रहे हैं, अगर आप आसपास के मार्केट में जा रहे हैं, आप पैदल जा रहे हैं, सुबह वॉक करने का रूटीन बना रहे हैं, आप किसी भी तरीके से फिजिकली एक्टिव हैं, अगर आपका सिटिंग का भी काम है लेकिन आप हर आधा एक घंटे के बाद उठकर एक दो राउंड ले लेते हैं, फिजिकली एक्टिव रहते हैं आप, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। उससे आपके अंदर का स्ट्रेस, एंग्जाइटी सब रिलीज़ रहती है और आप बहुत अच्छा महसूस करते हैं। आप अपने ही घर में डांस कर सकते हैं, योगा, एरोबिक्स, बाहर जाकर भी जुम्बा क्लासेस वगैरह कुछ भी। तो कई सारे फ़ायदे होते हैं। आपके अंदर एंडोर्फिन्स भी रिलीज़ होते हैं, उससे आपके सेरोटोनिन लेवल भी बढ़ते हैं, उससे आप सोशलाइजिंग करते हैं तो आपके अंदर ऑक्सीटोसिन लेवल भी बढ़ते हैं। आप जाते हैं, कुछ करते हैं, अच्छी तरह से कर पाते हैं तो आपके अंदर सेंस ऑफ अचीवमेंट आता है, तो आपके अंदर डोपामीन लेवल भी बढ़ते हैं। सो फिजिकल एक्सरसाइजेस करने से बहुत फ़ायदा होता है और आपकी घबराहट दूर हो जाती है। माइंडफुलनेस मेडिटेशन, अब माइंडफुलनेस मेडिटेशन करना बहुत ही ज़रूरी है। माइंड आजकल फुल है बहुत सारी चीज़ों से, सो माइंडफुल होना है कि क्या क्या हमारे दिमाग में भरा हुआ है, ऐसे कौन से रेफरेंसेस हमने भरे हुए होते हैं, है ना, हमने ऐसा कौन से अपने बिलीफ को दिमाग में भर लिया होता है जिसकी वजह से हमें ये सब फील हो रहा होता है। तो हम माइंडफुलनेस मेडिटेशन करते हैं जिसमें कि हम अपनी बॉडी की सेंसेशन के लिए अवेयर होते हैं, आने वाले थॉट्स के लिए अवेयर होते हैं, पर बिना उनसे उलझे, बिना अपनी बॉडी को बार बार एडजस्ट किए, हम बस एक स्टिल उसमें बैठे हुए होते हैं और हम अवेयर होते हैं अपनी करंट स्टेट के लिए। तो इससे क्या होता है कि हम माइंड के मुंह लगना बंद कर देते हैं, और जब माइंड के मुंह लगना बंद कर देंगे तो फिर माइंड जो हमसे कनेक्शन इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है वो नहीं कर पाएगा। वो तभी कर पाता है जब हम उसे रिस्पॉन्स देते रहते हैं। और आप मेडिटेशन बहुत और अलग अलग तरीके से भी कर सकते हैं, guided meditation, gazing meditation, silence meditation, अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। मेडिटेशन से आपके अंदर सेरोटोनिन की बरसात हो जाती है, और जब आपके अंदर सेरोटोनिन की बरसात हो रही होती है तो उस टाइम पर कोई घबराहट नहीं होती, सुरक्षा का एहसास होता है।
प्रोग्रेसिव मसल्स रिलैक्सेशन ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव और बहुत ही ईजी है। आप आराम से लेट कर आप सबसे पहले अपने टोज़ पर ध्यान लगाएं, है ना, ऐसे फील करें अगर कोई भी आपके टोज़ में टेंशन है, किसी भी तरीके की कोई भी बॉडी में कहीं पर भी कोई मसल टेंशन है, कुछ है, तो आप उसको रिलीज़ करें। तो सिंपली आप ऐसे टोज़ पर फोकस करके इनहेल एक्सहेल भी कर सकते हैं। आप ऐसे भी कर सकते हैं, आपने एक एक बॉडी पार्ट पर ध्यान लगाया, आपने उसे स्क्वीज़ किया और फिर रिलीज़ किया। तो प्रोग्रेसिव मसल्स भी रिलैक्सेशन भी अलग अलग तरीके से होता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव टेक्निक है क्योंकि आप पूरी बॉडी को घबराहट जो होती है वो कोई भी आपके शरीर में ही तो महसूस हो रहा होता है ना, कोई भी ऐसा फिजिकल सिम्टम, तो आप क्या होता है जब बॉडी को पार्ट्स में रिलैक्स करते हैं तो आपकी सारी की सारी अवेयरनेस बॉडी की तरफ जाती है। आप एक एक पार्ट में बॉडी के बॉडी पर फोकस कर कर और इनहेल कर रहे होते हैं और उसे इस इंप्रेशन के साथ एक्सहेल कर रहे होते हैं कि उसके साथ साथ आपकी सारी घबराहट भी, सारी नर्वसनेस जा रही है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आपकी बॉडी एंड ब्रेन बहुत क्लोजली लिंक्ड है। जब आप बॉडी को रिलैक्स कर देते हैं तो माइंड जो खुराफात प्रोड्यूस कर रहा होता है वो बंद कर देता है। इसी तरह से जर्नलिंग, जर्नलिंग करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको घबराहट जिस भी वजह से हो रही है, आप लिखो अपने थॉट्स को, आपको क्या इमोशन फील हो रहा है, क्या आपके पास रेफरेंसेस पड़े हुए हैं, क्या आपने ऐसा सुना देखा जिसकी वजह से आपके अंदर घबराहट पैदा हो रही है, कौन सी मेमोरी आपको हॉन्ट कर रही है, कौन से डिसीजन पर आपको पछतावा हो रहा है, कौन सी चीज़ें हैं आपको जो सुधारने की ज़रूरत है। आप ये भी लिखें जर्नलिंग, और साथ के साथ आप ग्रैटिट्यूड जर्नल भी लिखें। आप जो है ना, जो भी चीज़ अपने लिए सुधारना चाहते हैं तो उस सुधारने से पहले आपको प्री वर्क तो करना ही पड़ेगा ना। तो जर्नलिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप थॉट्स को लिखेंगे तो आप उन्हें समझेंगे और थॉट पैटर्न्स भी पकड़ पाएंगे कि कौन सा गलत थॉट पैटर्न है। आप अगर ग्रैटिट्यूड लिख रहे हैं तो आप लिखते लिखते वो सारे पॉजिटिव हैप्पी हार्मोन्स को रिलीज़ कराएंगे और उससे आप बहुत ही अच्छा फील करेंगे। तो जर्नलिंग किसी भी वे में बहुत इफेक्टिव है। लाइफस्टाइल एडजस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Lifestyle correction most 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 important है। सुबह जल्दी उठना, एक्सरसाइज करना, हेल्दी डाइट लेना, मौसम के अनुरूप लेना, अपने घर वालों के साथ हंसना मुस्कुराना, बात करना, टाइम पर अपना काम करना, बाहर जाना, दोस्तों के साथ कुछ टाइम स्पेंड करना, कोई भी इस तरीके की योगा डांस क्लासेस या कुछ भी ऐसे क्रिएटिविटी क्लासेस जाना, कुछ भी ऐसे, और टाइम पर फिर अपना सब काम निपटा कर सो जाना। सारे लाइफस्टाइल को करेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आपका जो भी वर्क नेचर है, जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके हिसाब से देखिए हेल्दी हैबिट्स को किस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। ग्राउंडिंग टेक्निक्स, अब आप ग्राउंडिंग टेक्निक्स कर सकते हैं ना, ये सारी अवेयरनेस टेक्निक्स होती हैं, जैसे कि आप अपने आसपास पांच चीज़ों को नोटिस कर रहे हैं, है ना, जो भी आप देख रहे हैं, चार कोई भी साउंड्स को नोटिस करें, कोई भी थ्री स्मेल्स को नोटिस करें, कुछ भी इस तरीके से टू टचेस वन टेस्ट, कुछ भी इस तरीके से आप कर सकते हैं। आप किसी भी वे में जस्ट अगर आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको एक नहीं बहुत सारी तमाम ग्राउंडिंग टेक्निक्स मिल जाएंगी। जब आप मेरे ऐप पर ही उसे डाउनलोड करेंगे तो उसमें भी बहुत सारी ऐसी मेडिटेशन हैं, ऐसी एक्सरसाइजेस हैं जो आपको बिल्कुल वापस से आपकी रियलिटी से कनेक्ट कर देंगी।
इसी तरह से पॉजिटिव अफर्मेशंस, अभी मैंने बताया ऐप में बहुत सारी पॉजिटिव अफर्मेशंस हैं, आप उन्हें भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्लस आप अपनी कस्टमाइज अफर्मेशन लिख सकते हैं। अफर्मेशन की नेचर क्या है, प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए, एज if मानो कि वो आपकी रियलिटी बन चुकी है इस विश्वास के साथ, और वो लिखना होता है स्पेसिफिक जो आपको चाहिए। और ऐसे अपनी कस्टमाइज अफर्मेशन को तैयार करने के बाद आप उस अफर्मेशन को बार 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 रिपीट करेंगे। जब आप उसे रिपीट करेंगे तो शब्द तो आपके कानों में पड़ रहे होंगे, उसकी तस्वीर भी बनानी है, बिल्कुल स्पेसिफिक जो आप बोल रहे हैं उसकी तस्वीर आपको बनानी है, और उसे फील करते हुए, बिल्कुल फील करते हुए, अपनी मेंटल मूवी को क्रिएट करते हुए जब आप अफर्मेशन रिपीट करेंगे तो आपके दिमाग में वो मेंटल मूवी फिट होते ही आपका दिमाग शांत हो जाएगा और वो जो घबराहट थी एकदम ख़त्म। इसी तरह से सोशल सपोर्ट, अपने फ्रेंड्स का ग्रुप ज़रूर बना के रखें, अपने पड़ोसियों से ज़रूर बना के रखें। कुछ ना कुछ इस तरीके के जो हेल्प सेंटर्स होते हैं उसमें कहीं ना कहीं रजिस्टर करा के ज़रूर रखें, क्योंकि कई बार आप अकेले रहते हैं इसलिए भी आपको जो है ना हेल्प की, सपोर्ट नेटवर्क की ज़रूरत होती है। और कई बार आपकी फैमिली भी होती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है ना कि हर फैमिली मेम्बर हर वक्त अवेलेबल होगा। तो आप जितना सोशलाइजिंग, जितना नेटवर्किंग करेंगे, उतना आप सिक्योर फील करेंगे। हम ह्यूमंस शुरू से ही ग्रुप बनाने में विश्वास रखते हैं, हम ऐसे सेफ और सिक्योर फील करते हैं। तो आप अगर अपना ऐसे सेफ्टी ग्रुप बना कर रखेंगे तो आपको बहुत सेफ्टी का एहसास होगा। आपके पास अगर एक दो सपोर्टिव बंदा भी है ना जो बोले अरे सब ठीक है, मैं हूँ ना, हो जाएगा, ऐसे कर लो वैसे कर लो, कुछ सलाह देने वाला होगा, पॉजिटिव लोग, तो आप देखेंगे आपको कोई घबराहट वबराहट नहीं होगी। इसी तरह से क्रिएटिव एक्टिविटीज़, अगर आप कोई भी क्रिएटिव एक्टिविटीज़ करते रहते हैं तो आपका माइंड उसमें बिजी रहता है और क्रिएटिविटी से आपको बहुत खुशी मिलती है। आपके अंदर सेरोटोनिन बहुत ज़्यादा रिलीज़ होते हैं, आपको डोपामीन बहुत ज़्यादा रिलीज़ होते हैं, और जब सेरोटोनिन डोपामीन इतने अच्छे लेवल रिलीज़ हो रहे हैं आपके, और आप उसमें अगर क्रिएटिविटी कोई फिजिकल मूवमेंट से भी दिखा रहे हैं तो एंडोर्फिन भी रिलीज़ हो जाएंगे। जब इतने सारे केमिकल्स रिलीज़ हो रहे हैं और साथ में ग्रुप बनाकर कर लिया तो ऑक्सीटोसिन भी रिलीज़ हो जाएंगे। जब सारे के सारे डोज केमिकल रिलीज़ हो जाएंगे तो फिर काहे की घबराहट बचेगी, फिर बचेगी नहीं। तो ये सारे नेचुरल वेज हैं जिससे हंड्रेड परसेंट क्योर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट क्योर हो जाएगा। आपको किसी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर देखो भाई आप अपनी सेल्फ हेल्प करने के लिए तैयार नहीं हैं, आप बोलेंगे मुझे तो ये करना नहीं है, मेरे को तो कोई शॉर्टकट चाहिए, फिर तो आपका भगवान ही मालिक है, कुछ नहीं हो सकता। फिर तो फिर तो आपकी मेडिसिन डिपेंडेंसी हो ही जाएगी और आपको अच्छी तरह से पता ही है, शुरुआत में हेल्प करेंगे, लॉन्ग रन में खुद ही समझदार हो, मैं ही क्या कहूँ। लेकिन ये सारे के सारे श्योर क्लियर वेज हैं जिससे कि आपकी प्रॉब्लम जड़ से चली जाएगी। और अगर ये हैबिट्स आप अपनी लाइफ में इंक्लूड रखते हैं, डेली बेसिस पर करते हैं, तो वो दोबारा आपकी तरफ मुड़ कर नहीं देखेगी घबराहट। ये गारंटी है मेरी। अच्छी तरीके से कर लीजिए इसको। अपना खास ख्याल रखना my dear ones, और कमेंट कर कर मुझे बताना कि आपने अपने घबराहट के लेवल को कितना कम कर लिया, क्योंकि धीरे धीरे कम होगा और बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और जाते जाते बोनस स्टेप, घबराहट के केस में आपके लिए जो इंस्टेंट एकदम से आपको रिलीफ देने वाली चीज़ होती है वो ये सिंपल से फोर स्टेप आपको करने होते हैं। जब भी आपको घबराहट हो रही है तो आप अपनी फिजियोलॉजी चेंज करो, अपनी बॉडी को स्ट्रेच करना शुरू कर दो, बैठे हो तो खड़े हो जाओ, है ना, मूवमेंट शुरू कर दो। दूसरा, आप ना अपनी ब्रीदिंग को अनइवन कर दो। और तीसरा, आप अपने आई बॉल्स को मूव करो, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज मूव करो, आप लेफ्ट राइट देखो, इससे आपको सेंस ऑफ सिक्योरिटी, सेफ्टी मिलेगी। और फिर फोर्थ स्टेप में आप जितना पानी पी सकते हो पानी पियो, और फिर उसके बाद रिलैक्स होकर अपनी बॉडी पर बड़ी अच्छी तरीके से ऑयलिंग करो, बिल्कुल ऑयल मसाज करो, हेड मसाज लो बहुत अच्छी तरीके से, और नाक में वार्म करके गाय का घी डालो, पैरों के तलवों की खूब अच्छी तरीके से मालिश करो और देखो घबराहट से इंस्टेंट रिलीफ मिल जाएगा। ये थी बोनस टिप उन लोगों के लिए जो लास्ट तक वीडियो देखते हैं। सो कमेंट कर कर अपना प्यार मुझे ज़रूर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को शेयर करना तो पक्का से याद रखना है। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, खास ख्याल रखो।